समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव आज सोमवार 10 अक्टूबर को उनका निधन हो गया। उन्होंने गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में आखिरी साँसें ली। देश की राजनीति के प्रमुख चेहरों में से एक मुलायम सिंह यादव के स्वास्थ्य के लिए लोग दुआएँ मांग रहे थे। अपने जीवन में उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और देश के रक्षा मंत्री का कार्यभार संभाला था। हालाँकि ये बात जानकर आपको भी आश्चर्य होगा कि राजनीति में आने से पहले मुलायम सिंह यादव शिक्षक हुआ करते थे। मुलायम सिंह यादव का जन्म बाईस नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था उत्तर प्रदेश के इटावा ज़िले के सैफई गाँव में। मुलायम की शिक्षा राज्य के ही इटावा, फतेहाबाद और आगरा से हुई थी। मुलायम सिंह यादव ने मैनपुरी के जैन इंटर कॉलेज से पढ़ाई की थी। उन्होंने बीटी यानी कि बैचलर ऑफ़ टीचिंग और बीए की डिग्री प्राप्त की थी। उन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से राजनीति शास्त्र में एमए भी की थी। राजनीति में आने से पूर्व मुलायम सिंह यादव बतौर शिक्षक अध्यापन का कार्य करते थे। उन्होंने अपना टीचर का करियर करहल क्षेत्र के जैन इंटर कॉलेज से शुरू किया था। दरअसल 1955 में मुलायम सिंह यादव ने जैन इंटर कॉलेज में कक्षा नौ में प्रवेश लिया था। यहाँ 1959 में इंटर करने के बाद उन्नीस में यही सहायक अध्यापक के तौर पर अध्यापन का कार्य शुरू कर दिया। जानकार बताते हैं कि उस दौर में उन्होंने 120 रुपए मासिक वेतन उन्हें मिलता था। उन्होंने हाई स्कूल में हिंदी और इंटर में सामाजिक विज्ञान पढ़ाया। जानकार ये भी बताते हैं कि मुलायम सिंह यादव पढ़ाने का अंदाज काफ़ी अलग था। वह किसी शिक्षक की तरह रटा रटाया पाठ बच्चों को नहीं पढ़ाते थे। वह विषय में रोचकता लाने में माहिर थे। वह बच्चों की पिटाई के सख्त विरोधी थे। वह मानते थे कि बच्चों को मारने से उनकी बुद्धि का कौशल विकास रुक जाता है। मुलायम सिंह यादव ने 1960 के करीब राजनीति में प्रवेश किया था। उन्होंने लोहिया आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने समाजवादी पार्टी का गठन किया था। उन्होंने जनसंख्या के लिहाज से देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का पद तीन बार संभाला था और साल उन्नीस सौ छियानवे से साल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक मुलायम सिंह यादव देश के रक्षा मंत्री भी थे। दोस्तों, इस वीडियो में केवल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए dekh news.